Audio Jungle.
Subscribe करें B news को और बेल आइकन दबाएं।
UP बोर्ड की 10वीं और 12वीं क्लास की परीक्षाओं के रिजल्ट्स आज जारी किए जाएंगे। 12वीं क्लास का रिजल्ट 12:30 बजे और 10वीं क्लास का रिजल्ट 1:30 बजे आएगा। दरअसल माध्यमिक शिक्षा परिषद 16 अप्रैल से नया शैक्षणिक सत्र शुरू करने जा रहा है। ऐसे में छात्र छात्राओं के साथ ही अभिभावक भी नतीजों के इंतजार में भी असमंजस की स्थिति थी कि क्या 15 तारीख को नतीजा वाकई में आएगा या नहीं। पिछले दिनों एक कार्यक्रम में उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा ने कहा था कि 10वीं और 12वीं के रिजल्ट 15 अप्रैल तक जारी कर दिए जाएंगे, जिसके बाद नए सत्र का आगाज 16 अप्रैल से होगा। 54 लाख परीक्षार्थियों को रिजल्ट का इंतजार। UP बोर्ड की परीक्षाओं में 66,37,018 परीक्षार्थी रजिस्टर्ड थे। इनमें हाई स्कूल की परीक्षा में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों की संख्या 36,55,691 और इंटरमीडिएट परीक्षा में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों की संख्या 29,81,327 थी। हालांकि परीक्षा शुरू होने से पहले ही करीब 80,000 परीक्षार्थियों को बोर्ड की स्क्रूटनी में फर्जी व अमान्य प्रमाण पत्रों के आधार पर बाहर कर दिया गया था। परीक्षा के दौरान 11 लाख से अधिक परीक्षार्थियों ने परीक्षा छोड़ दी, इसलिए अब करीब 54 लाख परीक्षार्थियों को रिजल्ट का इंतजार है। नीचे दिए गए बॉक्स में भी अपनी डिटेल्स डालकर रिजल्ट चेक कर सकते हैं। इन वेबसाइट पर चेक करें अपना रिजल्ट। बोर्ड अपनी आधिकारिक वेबसाइट results.nic.in पर नतीजे जारी करेगा। छात्र छात्राओं की सहूलियत के लिए results up nic in, India results com, exam results net और रिजल्ट्स निक इन पर भी रहेंगे नतीजे। इस बार बोर्ड परीक्षा में 66.37 लाख से ज्यादा विद्यार्थी परीक्षा में बैठे थे। पास रखें एडमिट कार्ड। UP बोर्ड के 10वीं और 12वीं के विद्यार्थियों को अपना नतीजा जानने के लिए वेबसाइट पर जाने से पहले अपने पास एडमिट कार्ड जरूर से रखें। रोल नंबर के अलावा जरूरत पड़ने पर परीक्षा केंद्र और विषय आदि की जरूरत पड़ती है तो एडमिट कार्ड काम आएगा। पिछले साल इस तरह रहा था रिजल्ट। वर्ष 2016 से 2017 में हाई स्कूल की परीक्षा में 34,04,571 विद्यार्थी शामिल हुए थे, जिसमें 81.6% उत्तीर्ण हुए। वहीं इंटरमीडिएट की परीक्षा में 26,24,681 परीक्षार्थियों ने एग्जाम दिया था। इनमें 81.6% पास हुए थे।